बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। silai machine में साबुन डालें और सारी झंझट, सारी परेशानी को मिनटों में ख़त्म करें। साबुन डालते ही मशीन जो है चकाचक चलेगी, सारी रिपेयरिंग साबुन के हवाले से होंगी और मशीन घर बैठे ठीक होगी, एक पैसा भी नहीं लगेगा, ना बाहर जाना होगा, ना धूप में मशीन लेके चक्कर काटने में, घर बैठे मशीन की सारी परेशानी ख़त्म हो जाएगी। तो चलिए बढ़ते हैं silai machine repairing की टिप्स नंबर वन पे। तो देखिए मैं आपको भी सिलाई करके दिखाती हूँ कि सिलाई कैसे आ रही है, क्यों आ रही है और ये किस तरह से घर बैठे बिल्कुल दो मिनट में सही हो जाएगी। तो देखिए मैं आपको पहले सिलाई लगा के दिखाती हूँ कि किस तरह से कपड़े पे सिलाई आ रही है। लाइव डेमो दूँगी और लाइव दिखाऊँगी ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए मेरी प्यारी ऑडियंस। तो यहाँ देखिए इस तरह से कुछ सिलाई लग रही है, आपको देख के पता लग रहा होगा कि सिलाई जो है प्रॉपर अच्छे से नहीं लग रही है और कपड़ा भी खिंच रहा है, सिलाई भी खिंच रही है, बिल्कुल भी अच्छे से सिलाई नहीं आई है और नीचे का धागा जो ब्लैक कलर का है वो भी ऊपर दिख रहा है। तो हमें क्या करना है, मशीन में, silai machine में इस तरह से अंगूठे से नीचे की तरफ टच करना है। अगर कुछ अड़ रहा है, रुक रहा है तो हम देखेंगे तो इसमें छोटा सा एक दाना सा आ रहा है। silai machine की सुई जो है पूरी फ्लैट नीचे से नहीं है, हल्का सा इसमें नुक्सी टेढ़ी निकली हुई है। हम क्या करेंगे कि सुई को निकाल लेंगे और इसे अब हम सही करेंगे। तो देखिए मेरी silai machine पे आपको निशान दिख रहे होंगे कि जब भी इस तरह से प्रॉब्लम होती है तो मैं सुई निकाल के और इस तरह से इसे घिस लेती हूँ जब तक इसका जो नीचे का एरिया है फ्लैट और बिल्कुल प्लेन ना हो जाए, क्योंकि ज़रा सा भी दाना अगर इस पे बन जाता है तो कपड़ा भी खींचने लग जाती है और कई दफ़ा सिलाई भी सही नहीं आती, जैसा कि अभी नहीं आ रही। तो देखिए पूरी अच्छे से फ्लैट हो गई है, हाथ लगा लगा के मैंने चेक करा, जहाँ से भी नुकीली सी निकली हुई लग रही थी तो मैंने उसको घिस दिया है और अब मैं सुई को अच्छे से लगा दूँगी जिस तरह से पहले लगी हुई थी, अच्छे से कस देंगे हम, हाथों से ही आराम से लग जाएगी। अगर आपसे हाथों से आराम से ना लगे तो आप छोटे पेचकस वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हम यहाँ पे silai machine में जो है धागा डालेंगे और धागा डाल के अब मैं आपको silai machine चेक करवाती हूँ, सिलाई इसकी चेक कराती हूँ कि किस तरह से अब सिलाई आ रही है। और अगर आप चाहते हैं कि हम silai machine के ऊपर सुई को ना घसें, हमारी silai machine ख़राब हो जाएगी, तो आप नेल कटर, जिससे आप नेल कटर के हिस्से से अपने नेल्स को जो है घिसते हैं, वहाँ पे सुई को घिसें तो आपकी सुई जब भी ठीक हो जाएगी। और देखिए सिलाई बिल्कुल अच्छे से हमारी लग रही है। तो I hope आपको मेरी ये टिप्स पसंद आएगी। तो इस तरह से कभी भी हो तो घर बैठे सिलाई ठीक करें। तो चलिए बढ़ते हैं टिप्स नंबर टू की तरफ। तो जब भी हम कुछ डिज़ाइन बनाते हैं तो हमें जो है पोटली बटन का काम होता है। तो ये पोटली बटन जो है मैं आपको इस जो है फिरकी से बनाना बता रही हूँ, जिससे बिल्कुल एक जैसे बनेंगे, एक साइज़ के। तो देखा आपने कितना आसान है। थोड़ा सा हमने फाइबर या रुई का यूज़ करा है, नुकीली चीज़ से अंदर की तरफ डाला और अब हम इसे धागे से जो है टाई करेंगे, कोई भी सुई का इस्तेमाल नहीं करेंगे, बिना सुई के इस्तेमाल करे हुए हम जो है यहाँ पे पोटली बटन आपको बिल्कुल परफेक्ट बना के दिखाएंगे। और देखिएगा सब एक ही साइज़ के बनेंगे। और ये आइडिया बहुत ही कमाल का है पोटली बटन का, क्योंकि पोटली बटन से काफ़ी सारे अच्छे अच्छे से जो है सूट में डिज़ाइन बनते हैं। तो आप जब भी डिज़ाइन बनाएं तो इस तरह से पोटली बटन बनाइएगा, इससे आप है ना फिरकी की हेल्प से बिल्कुल परफेक्ट पोटली बटन जो है बना पाएंगे। तो I hope आपको मेरा ये आइडिया भी पसंद आया होगा। पसंद आए तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर करिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी जो है नेक्स्ट स्टेप्स की तरफ। तो एक बार इसको अच्छे से देख लीजिए कितना परफेक्ट बना है ये। इसी तरह से आप भी बनाइए और डिज़ाइन करिए। तो चलिए बढ़ते हैं टिप्स नंबर थ्री की तरफ। तो अगेन ये सिलाई से रिलेटेड है, क्योंकि जब भी हम silai machine में सिलाई करते तो हमें इन सब प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता। तो इसीलिए आज के वीडियो में मैं आपकी सारी परेशानी को ख़त्म करने वाली हूँ silai machine से रिलेटेड। तो देखिए किस तरह से दाने आ रहे हैं। तो अगर ऊपर की तरफ दाने आ रहे हैं तो इसका मतलब silai machine में नीचे कुछ गड़बड़ है, और अगर नीचे दाने आ रहे हैं तो इसका मतलब silai machine में ऊपर कुछ गड़बड़ है। तो यहाँ नीचे गड़बड़ है क्योंकि silai machine में दाने ऊपर की तरफ आ रहे हैं, काला धागा ऊपर दिख रहा है और काला धागा मैंने नीचे डाला है। तो यहाँ मैंने धागा जो है बोबिन निकाल ली है। तो देखिए धागा जो है इसमें से बोबिन में से निकला हुआ है, उसकी वजह से भी दाने आ रहे थे। अगर आपकी silai machine में इस वजह से आ रहे हैं तो आप फिरकी को बाहर निकालें और धागे को जिस तरह से मैंने डाला है उस तरह से ना आपको डालना है। देखिए धागा इस तरह से निकला हुआ था, इसीलिए दाने आ रहे थे। तो अब हम क्या करेंगे, फिरकी को निकाल लेंगे और फिर अच्छे से इसमें धागा जो है डाल देंगे। लेकिन अगर इस ये ऐसा नहीं है और फिर भी दाने आ रहे हैं, आपका फिरकी बॉबिन सही है, तो फिर आपने क्या करना है वो भी टिप्स मैं आपको बता देती हूँ। आपने निकाल लेनी है अपनी फिरकी, क्योंकि आपका फिरकी में अच्छे से धागा डला हुआ था और यहाँ पे एक नट होता है बॉबिन में, तो हम इसको खोलेंगे, वो भी इस फिरकी की हेल्प से ही हम खोल लेंगे। बिल्कुल आराम से ये खुल जाता है, लेकिन इसका जो नट होता है बहुत छोटा सा होता है, तो ध्यान से खोलिएगा ताकि इधर उधर ना गिरे। तो मैंने यहाँ पे silai machine के ऊपर ही रख के खोला है ताकि यहीं पे ये निकले और फिर ये खोएगा नहीं कहीं भी। और देखिए इस तरह से हमसे कोई पेचकस, कोई किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं, बस इस फिरकी से देखिए खुल गया। और इसमें कभी कभार ना छोटा सा रेसा या धागे का कोई टुकड़ा आ जाता है ना तो भी दाने देने लग जाती हैं। तो इसलिए आपको इसे साफ़ करना है और वापस से फिर से इसके नट को इसमें लगा के अच्छे से कस देना है। और कई दफ़ा ये नट जो है लूज़ हो जाता है तो भी दाने आते हैं, और कई दफ़ा ये नट बहुत ज़्यादा टाइट रहता है, धागा नहीं निकल पाता, उससे भी दाने आते हैं। तो इसीलिए आपको इसमें लगा के फिर चेक करना है कि धागा बिल्कुल प्रॉपर, ना ज़्यादा ढीला हो ना ज़्यादा टाइट हो, अच्छे से बिल्कुल निकले तो आपकी silai machine की सिलाई जो है बिल्कुल परफेक्ट आएंगी, बिल्कुल भी दाने नहीं आएंगे। तो देखिए बहुत ईजी ट्रिक है ये। और जो भी सिलाई करते हैं घर में तो ये छोटी छोटी सी प्रॉब्लम सभी को जो है फेस करनी पड़ती है। तो I hope आपको आज से ये प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। मैंने पूरा डिटेल में आपको बताने की कोशिश करी है।
तो इस कोशिश के लिए जल्दी से लाइक कर दीजिए। और देखिए अब मैं आपको silai machine पे सिलाई करके दिखाती हूँ कि इस तरीके से मेरी silai machine की सिलाई सही हुई या नहीं हुई। तो देखिए अभी ये मैंने पहली सिलाई करी, अभी मैं एक और सिलाई करके दिखाऊंगी। ये देखिए अब silai machine की सिलाई जो है बिल्कुल सही आ रही है। अब मैं एक और करके दिखाती हूँ आपको। तो देखिए बिल्कुल ठीक हो चुकी है। तो एक ही बार में एक सिलाई लगाने के बाद ही डिसाइड मत करिए कि ख़राब आ गई। देखिए दूसरी सिलाई लगाई तो बिल्कुल परफेक्ट आई है। तो ये प्रॉब्लम भी आपकी दूर हो गई। वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी टिप्स नंबर जो है फाइव की तरफ। तो देखिए इस तरह के जो मैंने ऑर्गेनाइज़र आपको बनाना जो है बता रखा है। तो आज मैं आपको जो इन रील को अगर आपके पास इस तरह का बॉक्स नहीं तो कैसे ऑर्गेनाइज़ करें, बिल्कुल आराम से कर सकते हैं। आपको ले लेनी है डबल टेप, बिना किसी बॉक्स के हम जो है अपने धागे की रील को ऑर्गेनाइज़ करेंगे। डबल टेप का कम से कम चार से पाँच इंच हमने जो है लंबाई ले ली है, कट कर लिया है। और अब हम इसे silai machine में जो है नीचे की तरफ चिपका देंगे इस तरफ। और फिर इसको चिपकाने के बाद इसके जो साइड में है इसका रैपर उसे हटा देंगे। ये हमने हटा दिया है। और अब इसमें हम धागे किस तरह से ऑर्गेनाइज़ करें वो भी देख लेते हैं। तो जो भी रील आपकी ज़्यादा यूज़ होती है, लगता है कि हमें इसका काम पड़ता रहता है, तो वो रील सिलेक्ट करिए और लगाइए ताकि आपको ढूंढनी ना पड़े। और अब मैं इस तरह से इसमें जो रील मुझे चाहिए मैं ऑर्गेनाइज़ कर लूँगी। अगर आप चाहते हैं कि ये बॉक्स मैंने किस तरह से बनाया देखना चाहते हैं तो जो है मेरे चैनल पे इसका भी वीडियो है वो भी देख लीजिएगा। और इस तरह का बॉक्स बनाना भी बहुत आसान है और ये ट्रिक्स तो है ही बहुत ज़्यादा आसान जो मैंने आपके साथ आज शेयर करी है। इस तरह से ऑर्गेनाइज़ करें silai machine में धागे तो कोई टेंशन नहीं है और फटाफट से आपका काम ख़त्म हो जाएगा। तो I hope आपको मेरा ये टिप्स भी पसंद आया होगा। तो और सबसे ज़्यादा आपको मेरा कौन सा टिप्स पसंद आया इन सब में से मुझे कमेंट करके बिल्कुल बताइएगा। और मेरा वीडियो आप लोग कहाँ कहाँ से वॉच कर रहे हैं वो भी अपनी बहन के साथ शेयर कीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं टिप्स नंबर जो है सिक्स की तरफ, जो कि साबुन के हवाले से। तो ये साबुन आपकी सारी परेशानी ख़त्म करने वाला है। तो देखिए इस साबुन से मैं आज आपको जीन्स सिलने का तरीका बताऊँ, क्योंकि जीन्स जो है हमारी बहुत हार्ड इसका कपड़ा होता है और ये बचे हुए साबुन जो कि वेस्ट ही होते हैं, तो इसे आप अपने जो है silai machine का जो भी सुई धागे का डब्बा होता है ना उसमें रखिए, बहुत काम आने वाला है ये बचा हुआ साबुन आपके। आपको जहाँ सिलाई लगानी है ना उस तरफ आपने ना पैंट में, जीन्स की पैंट में इस तरह से साबुन को जो है घिस लेना है आगे पीछे दोनों तरफ, ताकि ये फिसलना फिसला सा बन जाए, क्योंकि इसके ऊपर ना फिर मशीन की सुई जो है फिसलेगी और आराम से जो है सिलाई आएगी। आप चाहें तो silai machine की सुई पे भी साबुन को रब कर सकते हैं। और फिर इस तरह से आप सिलाई लगाएंगे, देखेंगे कि जीन्स की पैंट आराम से सिल जाएगी और बिल्कुल भी इसमें ना सुई ना आपकी टूटेगी ना कुछ होगा, बिना टूटे जीन्स की पैंट आपकी सिल के तैयार हो जाएगी। मैं आपको सिल के लाइव दिखा रही हूँ। ये देखिए सिल के हमारी जो है पैंट देखिए कमर इसकी कम हो चुकी है।
मैंने कमर देखिए डबल फोल्ड में करके सिलाई लगा के दिखाई है। आपको कैसा लगा मेरा ये आइडिया आपको कमेंट करके बताइएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिएगा। तो दीजिए मुझे इजाज़त, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।